javascript में closure ये इंटरेस्टिंग एंड थोड़ा कंफ्यूजिंग टॉपिक है। काफ़ी लोग इसे यूज़ भी करते बट समझते बहुत कम है। तो आज हम इस वीडियो में closure को समझेंगे। तो जैसे ये एक फंक्शन है, ये फंक्शन इसके अंदर के सारे वेरिएबल तो एक्सेस कर सकता है, बट javascript में closure की वजह से ये इसके आउटर लेक्सिकल स्कोप को भी एक्सेस कर सकता है एंड फ्यूचर यूज़ के लिए इसे अपने पास रख सकता है। लेक्सिकल स्कोप मीन्स ये अपने पेरेंट वेरिएबल से ग्लोबल वेरिएबल तक सारे वेरिएबल्स को एक्सेस कर सकता है, इसी को closure कहते हैं। तो अब हम इसे एक एग्जांपल से समझेंगे। यहाँ पर हमारे पास एक सिंपल कोड है, const my name equal to Ruhani. एक फंक्शन है प्रिंट नेम जिसमें my name को प्रिंट किया है एंड फंक्शन कॉल किया है एंड इसका आउटपुट आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर हम शायद ये रियलाइज़ भी नहीं करते कि ये सिंपल दिखने वाला कोड closure यूज़ कर रहा है, ये एंटायर थिंग closure है। javascript में हम फंक्शन के आउटसाइड वेरिएबल को फंक्शन के इनसाइड यूज़ कर सकते हैं, इसलिए इसे closure कहते हैं। ये एक सिर्फ एग्जाम्पल है closure का। अब हम एक और यूज़फुल एग्जाम्पल देखेंगे जिससे एक्चुअली closure का इम्पोर्टेंस समझ आएगा। यहाँ पर हमारे पास एक फंक्शन है जिसका नाम आउटर फंक्शन है, जो कि रिटर्न कर रहा है एक और फंक्शन, इनर फंक्शन। यहाँ पर आउटर फंक्शन को पैरामीटर आउटसाइड पास करके कॉल किया है एंड न्यू फंक्शन वेरिएबल में इसे स्टोर किया है एंड फिर न्यू फंक्शन को पैरामीटर इनसाइड पास करके कॉल किया है। तो एग्जैक्टली यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हमने आउटर फंक्शन को कॉल करके उसे एक न्यू फंक्शन वेरिएबल में असाइन किया है। तो ये आउटर फंक्शन तुरंत यहाँ पर कॉल हो जाएगा। मीन्स अब न्यू फंक्शन में क्या स्टोर हुआ, आउटर फंक्शन ने जो रिटर्न किया इनर फंक्शन वो स्टोर हुआ। अगर हम इस न्यू फंक्शन वेरिएबल को प्रिंट करेंगे तो यहाँ पर देखो फंक्शन प्रिंट हुआ। अब इसके बाद जब जब हम न्यू फंक्शन को कॉल करेंगे तब तब सिर्फ इनर फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। जैसे कि ये न्यू फंक्शन और यहाँ पर पैरामीटर पास किया है इनसाइड, तो देखो यहाँ पर इसको न्यू फंक्शन में जो वैल्यू पास की वो तो मिली, बट उसके साथ इस फंक्शन को आउटर फंक्शन की वैल्यू का एक्सेस भी था, इसलिए आउटसाइड वैल्यू भी प्रिंट हुई। closure की वजह से सिर्फ इनर फंक्शन को कॉल करने पर भी आउटर फंक्शन के वेरिएबल का एक्सेस इनर फंक्शन को होता है। तो closure कुछ इस तरह से काम करता है। I hope आपको closure समझ आया होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल बटन पर क्लिक करो ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then be happy, keep learning.